कि नमस्ते मैं सुमनलता दीक्षित फूल मखाना तो मैं ऐसे खाते ही रहते हैं कभी खीर कभी इसका नमकीन बना के आज मैं इसकी सब्जी बनाने वाली हूं जो की बनाने में बहुत ही असान है और खाने में बहुत अच्छी लगती है अगर आपको मेरी इस रेस्पी का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज आप इसे लाइक शेर हो सब्सक्राइब करना बेल को प्रेस करना जिससे आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी और कॉमें शेक्षिन में जरूर बताना यह रेस्पी आपको कैसी मुखाना की सब्सक्राइब के लिए यह दो कप फूल मुखाना है 1 फॉर्थ कप मतर जिंजर गार्लिक प्याज आलू है जिनको छील के दो के काट लिए टमाटर टमाटर और प्याज की पेस्ट बना लेंगे और गार्लिक की और जिंजर की वी गैस पे मैंने कडाई रग दि आप जो भी घी तेल खाते हैं उसको डाल सकते हैं इसमें अब सबसे पहले हम यह फुल मुखाना कर लेंगे तेल भी घरम हो चुका है कि अब हुआ कि यह फ्राइब हो चुका है इसको निकाल लेंगे कि अब इसी तेल में हम यह अलू डाल देंगे तो थोड़ा सा फ्राइब कर लेंगे कि अब आलो जो है यह फ्राइब हो चुके हैं अब इस इन अलों को निकाल लेंगे प्लेट में कि अब कडाई में यह यांज डाल देंगे क्यार को चलाते वेस को भून लेंगे गैस की फ्लेम को भीरे कर देंगे अब इसमें मसाले डालेंगे जीरा पाउडर हीन लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा मैज में कश्मीरी रेट चिली भी डालूगी कलर के लिए धनिया पाउडर हल्दी नमक स्वादर नुशार अब इसमें को मिक्स करते हुए जारा सम्खून लेंगे एक बुद्ध अब इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देंगे और जिंजर की अच्छे नशे बून लेंगे जब तक इसका तेल जो है वह अलग इसको चलाते रहेंगे ने जो यह नीचे भी लग सकता है मसाला अब इसमें गार्लिक डाल देंगे और इसको अच्छार से मिक्स करते हुए जून लेंगे इसको मसाले के साथ को चाहे हैं मैं इसमें तेल ने पहले मुखाना जिया जो बहुता तक विल्म भी तक घबलस्कून में रूम पूल मुखाने को थोड़े से तेल में पहले ही करने शारा देल इकथा ना डाले मसाला भूम चुका है अब हम इसमें यह आलू डाल देंगे मटर हम बाद में डालेंगे जब थोड़ी देर रह जाएगी पकने के लिए यह फ्रोजन मटर है इनको में बाद में डालूँगी अब इसमें पानी डाल देंगे मैंने मिक्सी में टमाटर पीछे ते उसी का थोड़ा सा पानी ले रहे हूं मटर बाद में डालने से ऐसा होता है कि इसका कलर जो है वह अच्छा रहता है या फ्रेश हो तो उनको थोड़ा उबाल लो पहले और फ्रोजन हो तो उनको बाद में डालो अब इसमें वाला आने देंगे घकन लगाके पकायेंगे । अब ठकन लगा देंगे गैस को थोड़ा धीरे कर देंगे पहले गैस की फ्लीम जो थी वह उब हमप्रों थोड़ा धीरे कर देंगे और इसको पकने देंगे आर जब्यूंद आग recognize इसमें फुल मुखाना भी डाल दिया साथ में अब इनको पखने देंगे पीच पीच में इसको हिलाते भी रहेंगे करने अब यह सब्जी बनने वाली है इसमें मटर टाल देंगे और इनको अच्छरा से मिक्स कर देंगे अब सब्जी का ढखा दाके देखते हैं अब सब्जी पख चुकी है आलू गल गए इनको पहले फ्राइब किया था इसलिए यह जल्दी पख गए अब इसमें गरम मसाला डाल देंगे और अच्छरा से मिक्स करेंगे गरम मसाला बाद में डालना चाहिए और बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है कलर भी बहुत अच्छा आया है और खुश्वू भी बहुत अच्छी आ रही है कि शेव सबस्केणि लगें इसको पानी डालने के बाद पकाने में अब इसको शर्विंग बाल में डाल लेंगे तयुक्तिए इसこれで आपके तापकेंगे चुश्वान जाब़ा लेंगे कि इसको आप किसी भी चीज के साथ सर्फ कर सकते हैं रोटी चावल नान प्रांथा अब इसको हरेधनिया से गार्निश करतेंगे